Arvind Kejriwal, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi Vadra को इस बात से परेशानी है कि इनकम टैक्स विभाग उनके टैक्स असेसमेंट अपनी मर्जी से क्या कर रहा है। इन नेताओं का कहना है कि सारा कुछ उनके मन मुताबिक किया जाए। इस बात को लेकर ये सारे के सारे Supreme Court जा पहुंचे। गांधी परिवार ने 2018-19 के आयकर असेसमेंट को विभाग के सेंट्रल सर्किल में ट्रांसफर करने को चुनौती दी है। इसके पहले 1 दिसंबर को कोर्ट ने सुनवाई की तारीख आगे बढ़ा दी। इस मामले पर याचिकाएं आम आदमी पार्टी और गांधी परिवार से जुड़े 5 trusts, Sanjay Gandhi memorial trust, Jawahar Bhavan trust, Rajiv Gandhi foundation, Rajiv Gandhi charitable trust और यंग इंडियन ने दायर की है। पिछली सुनवाई में Supreme Court ने साफ तौर पर कहा था कि केस ट्रांसफर करना इनकम टैक्स के अधिकार क्षेत्र में है। मामले पर 7 नवंबर की सुनवाई में Supreme Court ने कहा था कि इस मामले को ट्रांसफर करना इनकम टैक्स विभाग के अधिकार में है, हम सिर्फ कानूनी प्रावधानों को देखेंगे। जस्टिस खन्ना और जस्टिस भट्टी की बेंच ने कहा था कि अगर क्रॉस ट्रांजैक्शन हुए हैं तो सेंट्रल सर्किल जांच कर सकता है। हम इस केस से राजनीतिक नहीं बल्कि कानूनी तौर पर निपटेंगे। मामला 2018-19 के असेसमेंट और आर्म्स डीलर संजय भंडारी से जुड़ा है। इस केस में वांटेड आरोपी संजय भंडारी Robert Vadra का करीबी बताया जाता है। हालांकि Robert Vadra ने आरोपी संजय भंडारी से किसी भी तरह का कनेक्शन होने से इनकार किया है। Supreme Court से पहले दिल्ली हाई कोर्ट इस केस में गांधी परिवार और आम आदमी पार्टी की याचिका को खारिज कर चुकी है। हाई कोर्ट ने कहा था कि आयकर विभाग ने नियमों के मुताबिक से ही फैसला लिया है। दिल्ली हाई कोर्ट में कहा गया था कि संजय भंडारी से कोई लेना देना नहीं है। हाई कोर्ट ने मई में इन याचिकाओं को खारिज कर दिया था। कोर्ट ने फैसला सुनाया था कि फेसलेस वैल्यूएशन प्लानिंग के तहत जांच का किसी भी व्यक्ति से कोई मौलिक कानूनी अधिकार नहीं मिला है। हालांकि गांधी परिवार ने इस मामले में संजय भंडारी से लिंक जुड़े होने से इनकार कर दिया था। Report, newsofindia.